क्यों, क्या सीन हुआ, हुआ क्या? सो आज है डे 8, 18 जुलाई और हम अभी लेह में हैं। लेह से अब हम वापस दिल्ली को जा रहे हैं। सो हमारा पहला स्टॉप है लेह से कारगिल। कल था डे 7, 17 जुलाई और हमारे साथ कल बहुत गंदा सीन हो गया था। हम गए थे हुंदर से, हुंदर है नुब्रा वैली में, नुब्रा वैली से हम गए पैंगोंग लेक, पैंगोंग लेक से आए हम वापस। तो लेह, पैंगोंग लेक से लेह अराउंड 180 किलोमीटर होगा और फुल ऊपर then नीचे, लाइक पहले ऊपर को जाना है हमें फिर नीचे। तो वहाँ पे चांगला पास नाम की जगह है। तो चांगला पास में हमारे साथ क्या हुआ कि काफ़ी गंदा ऑफ रोड था। तो ऑफ रोड करते करते अपन मेरी ब्रेक फेल हुई स्कूटी की। तुम्हारे साथ क्या हुआ था?
ओ भाई, एक नाला आया इतना गंदा, एक पत्थर आया बड़ा सा, एकदम से उसके ऊपर से टायर फिसला और मेरा ब्रेक जो है ना उस पत्थर के ऊपर लगा और ब्रेक टूट गया। और रास्ता इतना डरावना था, इतना डरावना था कि पूछो मत। और क्या कहते हैं, मतलब बहुत ही हॉरर ट्रिप था मेरे लिए तो।
तो इनके ब्रेक पैड भी ख़त्म हो गए थे पूरे। तो फिर जैसे जैसे हम नीचे आए तो मैं तो गिर भी गया था प्लस में। उस समय हमने कुछ रिकॉर्ड नहीं करा क्योंकि मैंने पैंगोंग लेक में ही वीडियो एंड कर दिया था। तो उसके बाद हम यहाँ तक आए और बहुत डरावना ट्रिप था। रास्ते में भी 2-4 ऐसे ऐसे इंसिडेंट्स हुए ना जो होने नहीं चाहिए थे। तो अब यहाँ से पैक वैक करके सामान निकल रहे हैं। हमने अपनी स्कूटी में थोड़ा काम करवाया, इंजन ऑयल चेंज करवाया, ब्रेक्स का काम करवाया और गगन भाई भी अपनी बुलेट का काम करा रहे हैं। इन्होंने अपने डोमिनार का ब्रेक पैड लगवाए। तो अब यहाँ से फाइनली निकल रहे हैं। तो आपको डायरेक्ट मिलेंगे अब अपनी स्कूटी पे और लेह से कारगिल के रास्ते पे। बज चुके हैं डे 8 के 1 बज गए हैं अभी, ऑलमोस्ट दिन हो चुका है। हम निकल रहे हैं leh to Kargil. ये अपनी प्रॉपर्टी थी, वो भाई अपना प्रॉपर्टी का ऑनर है, ठीक है। और हम चल रहे हैं 34,583 में लेह से दिल्ली के लिए। टाइम हो रहा है 1 बज रहे हैं। हमें बीच में भराना है पेट्रोल और हम रुकेंगे इसके बाद सीधा पेट्रोल भराने के बाद 60 किलोमीटर। ओके सो चलते हैं। तो ये भाई है प्रॉपर्टी के ऑनर। ओके मिलते हैं दोबारा। यहाँ से नीचे स्ट्रेट, बिल्कुल चौक से भी सीधा सीधा। Okay okay bye.
पेट्रोल भराएंगे यहाँ से भी आगे और फिर उसके बाद की जर्नी स्टार्ट करते हैं। दिल्ली की याद आ रही है सच में अब, क्योंकि आते टाइम तो एक्साइटमेंट थी फुल, अभी भी। तो ये पेट्रोल पंप पे आ गया हूँ मैं, थोड़ा सा ही दूर था hall of fame से थोड़ा सा आगे। hall of fame भी एक जगह जहाँ आप घूम सकते हो, अच्छी जगह है। टंकी अपनी है फुल। यहाँ से सफ़र है कम से कम 220 किलोमीटर का और हम आ चुके हैं 5 किलोमीटर उसमें से। सो let's see Kargil पहुँचने के बाद पता लगेगा कितने किलोमीटर है फाइनली। पीछे hall of fame था, आप वहाँ भी आ सकते हो हाँ देखने। हम पे तो इतना टाइम था नहीं तो हम निकल गए। बाकी ये कुछ वायुसेना स्टेशन लेह का। सो अब यहाँ से निकल रहे हैं हम फुल फुर्ती में। हाँ रुकेंगे 60 किलोमीटर बाद, तो बीच में अगर कुछ अच्छा दिखा तो आपको ज़रूर दिखाएंगे, वरना सीधा निकलते आएंगे 60 किलोमीटर के लिए। सो हम आ चुके हैं अराउंड 24-25 किलोमीटर आगे और बीच में पड़ी थी दो चीज़ें। एक तो मैंने आपको बताई थी hall of fame और दूसरा था अपना गुरुद्वारा पत्थर साहिब। तो पत्थर साहिब रुकने का अपना प्लान नहीं था, बट अपन ने वहाँ हाथ वाथ जोड़े बाहर से ही और अपन ने वापस आगे बढ़ा ली। और काफ़ी भीड़ भी होती है और मेन इशू अपने टाइम का। तो दो चीज़ और है इस रोड पे, अगर इस रूट से आ रहे हो तो एक आपको hall of fame देखने को मिल जाएगा और एक आपको पत्थर साहिब देखने को मिल जाएगा। पत्थर साहिब गुरुद्वारा बहुत फेमस, बहुत पॉपुलर, बहुत मानता है। तो आओ तो प्लीज़ विज़िट करके जाना, ठीक है। हमने बाहर से हाथ जोड़ दिए थे, बट आप अंदर जाओ, प्रॉपर विज़िट करके आओ, प्रॉपर एकदम मिल के आओ मतलब। और ये आर्मी द्वारा मेंटेन्ड होता है पूरा ना। सो आओ और विज़िट करना पक्का याद से। क्यों क्या सीन हुआ? ठीक है, वहाँ से 60 है, वहाँ से पीछे से। सो गगन भाई किसी की हेल्प कर रहे थे क्योंकि किसी की गाड़ी चल वल नहीं रही थी। तो और राउंड राउंड 35 किलोमीटर बाद आपको ये संगम दिखेगा। संगम क्यों? क्योंकि दो नदियाँ आ रही हैं और अलग अलग आ रही है, फिर आगे भी अलग अलग ही बहती है। सो ये काफ़ी सारे बाइकर्स आपको दिख रहे होंगे खड़े हैं जो देखने आए हैं इसको। सो एक पार्ट उधर बह रहा है नदी का, एक उधर से आ रहा है और किधर से आ रहा है, दोनों मर्ज कर रही है, बट आगे जाके भी दोनों सेपरेट सेपरेट बह रही है। सो ये बस मैं आपको दिखाने के लिए रुका था। तो हो गया है सीन एज यूजुअल, वही आगे पीछे। हाँ, अराउंड राउंड मेरी गाड़ी चल गई है यहाँ से 100 किलोमीटर अप्रॉक्स। वो पीछे बीच में किसी की हेल्प करने के लिए रुके थे, मैंने बोला था मैं रुक जाता हूँ बट, और अब ना वो मुझे मिल रहे हैं ना मैं उन्हें। और अभी बहुत दूर जाना है गाइस, बहुत दूर जाना है, और उस पर ये दिक्कतें तो आप समझ जाओ। गलती है कि साथ में ही निकलना था, चाहे कहीं कुछ हो जाए, बट फिर भी मतलब नहीं हुआ। फाइनली गगन भाई मिल गए हैं। गगन भाई यहाँ से अराउंड राउंड दूर हैं, कुछ 25 से 30 किलोमीटर। तो अब मैं जा रहा हूँ यहाँ से 25-30 किलोमीटर जो भी है, और वहाँ गगन भाई मिलेंगे। फिर अगर वहाँ खाना खाया तो ठीक, वरना सीधा चलते हैं कारगिल। गगन भाई मिल गए भाई, कह रहे मुझे डाउट हुआ कि तू आगे ना चला गया हो, और स्कूटी भी गिर गई थी यार अभी, मतलब मैंने स्टैंड पर लगाया, स्टैंड लगा नहीं प्रॉपर, और ये ऐसे धम पीछे, मतलब एक चेक पोस्ट था कोविड के लिए। I hope laptop है इसके अंदर यार, मेरे को उसकी टेंशन हो रही है, वो सेव हो। तो अब सीधा यहाँ से कारगिल निकल रहे हैं। ये रही गगन भाई की बाइक, ये रही मेरी, और सीधा मिलते हैं आपको कारगिल में। आ जाओ, निकल रहे हैं अपन कारगिल के लिए। फटाक से पहुँचे कारगिल। ऑलमोस्ट बज चुके होंगे 7:30 के आसपास। हाँ, 7:30 के आसपास, कुछ ही देर में हो जाएगा अंधेरा। तो अपन को यहाँ से पहुँचना है अराउंड 40 to 45 kilometre. चलो फिर भी और मतलब आज हम टाइम से पहुँच जाएंगे। फर्स्ट डे हम पहुँचे थे 8:30, सेकंड डे हम जिस पर हम टाइम से पहुँचे थे मनाली से, फर्स्ट डे हम पहुँचे थे 8:30, फिर मनाली पहुँचे एक दिन हम सुबह 4 बजे। <laughs> उसके बाद हम मनाली से निकले तो जिस पर हम टाइम पे पहुँचे थे, फिर जिस पर से पांग निकले तो 9 बज गए। फिर पांग से ले हम टाइम पे पहुँच गए थे। फिर ले से अपन गए नुब्रा, नुब्रा अपन टाइम पे पहुँच गए थे। फिर नुब्रा वाले से अपन गए पैंगोंग लेक, वहाँ से जब वापस आए तो आपको पता ही है 11:30 हो गए थे कल। अच्छा सॉरी, कल का नहीं पता, कल 11:30 हो गए थे अपन को वापस आते आते। उसके बाद आज भी अराउंड 8:30 तो बज ही जाएंगे जितना मुझे लग रहा है, रूम ढूंढते ढूंढते और ये सारी चीज़ें करते करते। बाकी आप गगन भाई साथ में हैं, तो अब निकलते हैं यहाँ से।
सो फाइनली हम कारगिल पहुंच चुके हैं अराउंड 8, 8:30 बजे, 8:30 पे। और हम निकले थे वहाँ से 1:30 बजे करीब। बीच में थोड़ा मैंने बताया था रूट का लोचा हो गया था और आगे पीछे हो गए थे हम। बाकी आज के व्लॉग में हमने पूरा पूरा ट्रैवल किया leh to Kargil. इस रूट में बहुत सारी देखने की चीज़ें, जैसे hall of fame हो गया, moon land हो गया, अपना संगम हो गया। सो आप ये 3-4 चीज़ें जो आप देख सकते हो इस रूट में। बाकी हम तो बस ट्रैवल करके जल्दी जल्दी हमें कारगिल पहुंचना था, क्योंकि कल हमें यहाँ से श्रीनगर के लिए निकलना है। So Srinagar is the main इस रूट के लिए। तो हमने जल्दी जल्दी आज कारगिल आए, कल अपन जाएंगे यहाँ से श्रीनगर। व्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट कर देना, कोई पैसा नहीं लगता, ऑल के आइकन पे सेट कर देना। जितने भी पुराने व्यूअर्स हैं जो वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब नहीं कर रहे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार, कुछ पैसा नहीं लगता है इसमें, जस्ट आपको सब्सक्राइब रेड कलर का बटन है उसको दबाना है और बेल के आइकन को हिट करके इसको ऑल पे सेट करना है, that's it. और वीडियो ज़्यादा अच्छे लगे। और ये ट्रैवल का आज हमारा 8th day है। हमने स्टार्ट किया था 11 जुलाई, आज है 18 जुलाई। हमने आज स्टार्ट किया था लेह टू दिल्ली। सो आज लेह से पहला स्टॉप हमारा कारगिल है। So please support us and share the video. मिलते हैं कल फ्रेश ब्लॉग के साथ, फ्रेश प्लेस के साथ। ये भाई मिले मुझे, ये केरला से सिंगापुर जा रहे हैं। कम से कम 10 से 12 कंट्री क्रॉस करेंगे और उसके बाद अपना सिंगापुर पहुंचेंगे।